वाकिफ हैं कि अभी छठे चरण की न्यूपती की प्रक्रिया चल रही है उसके लिए काउंसलिंग की प्रक्रिया चल रही है और मननिय उच्छ न्याले के निदेश के क्रम में हम लोगों को जो स्केडियूल था जो काउंसलिंग का उसे रिवाइस करना पड़ा है तो यदि आप इसको रिवाइस स्केडियूल को देखेंगे तो आप देखेंगे कि जो छठे चरण का जो अंतिम पड़ाव है वो है अनुमोदित मेधा सूची एवं रोस्टर बिंदू के अधार पर चैनित अभीरतियों की सूची और विद्यालेवार विशहवार रिक्ती का जला के एनाइसी के वेबसाइट पर प्रकाशन और इसके लिए दस वारह दो हजार इकीस तक की दिती दी गए तो ये जो छठे चरण की प्रक्रिया है ये डिसंबर दो हजार इकीस तक चलेगी और विभाग का प्रयास रहेगा कि उसके इमेडियेटली बाद जितनी जल्द हो सके हम सत्य चरण की प्रक्रिया को रारा मंदर सके छठे चरण में हम लोगों जो रिटियां ली हैं वो 30 जून 2019 सकी लिए तो इस दरमयान जो हमारी रिटियां हैं जो दो वर्षों में होई हैं उनको भी साथवे चरण में इसम्मलित किया जाएगा और हम लोगों ने जो सब्सक्रिक तो 25 में कुछ माधिमिक शिक्षा के लिए विट्यालियों को ग्रारंव किया है उसके विए भी हमें इस खोंकि ज्वि समी नि उनकों अकलित करेंगे और साथी साथ उसका रोस्टर भी हम अप्रूफ कराएंगे जो भी छटे चरण की रिप्ती है जो हम नहीं भर पाएंगे किसी करण वश्ट तो वो आरक्षन कोटी बार उसको साथवे चरण में भी ट्रांसफर कर दिया जाएगा इसलिए हमारे लिए बहुत आवश्यक्त है कि हम छटे चरण को पुरी तरीके से कप्रीट कर लें हम लोग सतत प्रयात नशील है कि साथवे चरण की काउंसलिंग को उसके लिए जो भी क्याबल है वो यथा शीक्र विवाद